हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स आज के स्नैपशॉट में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो उन सभी के लिए है जिनके बाल पतले हैं और वो अपने पतले बालों से परेशान हैं। बाल उनके सर पर इतने कम हो गए हैं कि वो झड़ते हुए बालों से बहुत परेशान हैं। दोस्तों, उनके पतले बालों को मोटा, घना और असरदार कैसे बनाया जाए, कैसे उनके बाल लंबे, मुलायम, घने हो जाएं, उसी के लिए है ये आज का नुस्खा। दोस्तों, ये सौ प्रतिशत एकदम नेचुरल नुस्खा है और इससे बहुत फ़ायदा होने वाला है। दोस्तों, हर किसी की चाहत होती है कि उसके लंबे बाल हों, घने बाल हों, चमकीले हों, लेकिन दोस्तों आम तौर पर आज के टाइम पे प्रॉब्लम यह है कि सही आहार यानी सही डाइट और सही न्यूट्रिएंट्स की कमी की वजह से हमारे हार्मोन के असंतुलन जो बैलेंस नहीं होता है उसकी वजह से हमारे बाल पतले हो जाते हैं और हमारे बाल बहुत ज़्यादा झड़ते हैं। इसी कारण कई महिलाओं में हमने बहुत शिकायत सुनी है कि वो कहती हैं हमारे बाल झड़ रहे हैं बहुत ज़्यादा, क्या करें। तो दोस्तों, उनके लिए मैंने आज स्पेशल वीडियो बनाई है। आप बिल्कुल भी घबराएं नहीं, बस ये काम के घरेलू नुस्खे इस्तेमाल करें, इससे आपकी बहुत ज़्यादा मदद होगी। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले लेकिन मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है आपसे कि अगर आपने अब तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे नीचे जाके लाल बटन को दबाकर अभी के भी सब्सक्राइब कर लीजिए। ये बिल्कुल फ्री है और आपके पास हमारे आने वाली अच्छी अच्छी वीडियोज़ आती रहेंगी। तो दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं हम आज की वीडियो। दोस्तों, इसके लिए हमें दो चीज़ों की आवश्यकता है। एक तो चाहिए हमें दोस्तों आंवला और दूसरा चाहिए हमें एलोवेरा। दोस्तों, आंवला और एलोवेरा दोनों ही हमारे बालों के लिए और पूरे शरीर के लिए दोस्तों एक ऐसा रामबाण चीज़ है जो आपके हर हर बालों की समस्या के लिए आपको छुटकारा देगा। दोस्तों, एलोवेरा तो बालों के लिए संजीवनी बूटी का काम करता है। एलोवेरा जो होता है बालों में दोस्तों वो उनको खूबसूरत बनाता है, बालों को चमकदार बनाता है और जिनके बाल दोस्तों कमज़ोर होते हैं उनकी बालों को जड़ों से मजबूत बनाता है, वो उनमें यानी जान डाल देता है एलोवेरा। और जिनकी दोस्तों बालों की समस्या है यानी पतले बालों की समस्या है और उनके बाल उनको अच्छे नहीं लगते यानी खूबसूरत नहीं है, तो दोस्तों ऐसे में एलोवेरा जेल लगाने से आपके बाल बहुत फ़ायदा होगा आपके बालों में। अब बात करते हैं दोस्तों हम दूसरी चीज़ की, वो है आंवले का जूस। आंवले का जूस क्या चीज़ है दोस्तों? आंवले का जो जूस होता है वो आपके बालों के लिए बहुत फ़ायदा देता है। ये बालों को दोस्तों मोटा करता है, घना करता है और काला करता है। ठीक है, आंवले में दोस्तों जो एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं और विटामिन जो भरपूर होते हैं वो आपके बालों में जो वो खोए हुए पोषण तत्व होते हैं वो पहुंचाते हैं और ऐसे में आपके बाल बहुत घने हो जाते हैं, काले हो जाते हैं, मोटे हो जाते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों हमें नुस्खा नुस्खा बनाना कैसे है ये और कैसे इसे लगाना है। दोस्तों, सबसे पहले हमें लेना है आंवले का जूस। दोस्तों, उसके लिए आपको बराबर मात्रा में आंवले का जूस लेना है। यहाँ पे मैं दो चम्मच आंवले का जूस ये आंवले का जूस। और इसके बाद दोस्तों दो ही चम्मच में लेना है मेरे को एलोवेरा जेल। दोस्तों जितने जिसके जितने लंबे घने बाल होंगे दोस्तों उस हिसाब से आप इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर दो चम्मच लिया है। अगर आपके बाल ज़्यादा लंबे हैं और आपको लगता है कि ज़्यादा लगाने की ज़रूरत है तो आप दो दो चम्मच, दो की जगह आप तीन भी कर सकते हैं, ठीक है। ये हमने दो दो चम्मच दोनों बराबर मात्रा में हमने ले लिया। दोस्तों अब इन दोनों को अच्छे से मिला लीजिए। दोस्तों जब मिश्रण तैयार हो जाए आपका तो आपको करना क्या है, अब इसे इस्तेमाल कैसे करें। दोस्तों इस्तेमाल करने का तरीका बहुत आसान है, इसके लिए कोई ज़्यादा मुश्किल काम नहीं। आपको करना क्या है, कॉटन लेना है आपको। कॉटन में आपको ये पूरा अच्छे से भिगोना है दोस्तों, और आपके बालों की जो जड़ें हैं उनमें आपको अच्छे से इसको खूब लगाना है, यानी आपको बालों की जड़ बिल्कुल तर कर देनी है इस आंवले का जूस और एलोवेरा के जूस के मिश्रण से। दोस्तों ये बहुत ही कारगर नुस्खा है और इसके इस्तेमाल से अगर आप करते हैं तो मात्र सिर्फ एक हफ्ते के अंदर आपके पूरे बाल बहुत मजबूत दिखेंगे आपको, बहुत ही ज़्यादा दोस्तों उनमें जान नज़र आ जाएगी, वो काले घने और मोटे हो जाएंगे। दोस्तों आपको इसको लगाना है और इसको लगाने के बाद करीब आधे घंटे के लिए आपको छोड़ देना है। आधे घंटे बाद दोस्तों आपको अपने बालों को दोस्तों अच्छे से दोस्तों किसी भी गुनगुने पानी से आपने जैसे भी इस्तेमाल करना है उससे आप धो लीजिए। दोस्तों इस मिश्रण का सबसे खास बात तो यह है कि जब भी आप इसे इस्तेमाल करेंगे, आप पहली ही बार के इस्तेमाल से, यानी आप जब भी धोएंगे आपको अपने बाल बहुत ज़्यादा सिल्की महसूस होंगे, बहुत ज़्यादा घने महसूस होंगे। और इसको आपके दोस्तों अपने आप मैं रुई से इसलिए बोला है ताकि रुई से दोस्तों जब बाल ये पूरा पूरा जब निचोड़ जाता है, जैसे आप देखा कि मैंने रुई में डुबोया और ये बहुत ज़्यादा इसमें पानी आ जाता है, यानी सोल्यूशन आ जाएगा। तो जब आप अपनी बालों की जड़ों में लगाएंगे तो ये अच्छे से उनकी आपकी जो जड़ें पानी को पिएंगी, यानी इस मिश्रण को पिएंगी और उनकी उनके मिश्रण उनकी जड़ों के अंदर डायरेक्ट ये एलोवेरा जूस और आंवले का जूस डायरेक्ट जाएगा। तो ऐसा आपको दोस्तों अच्छे से करना है। दस मिनट की मसाज करनी है और आधे घंटे के लिए छोड़ दीजिए। फिर आप किसी भी तरह से गुनगुने पानी से अपने बालों को धो लीजिए। ऐसा आप दिन में दोस्तों कभी भी कर सकते हैं, कोई फिक्स टाइम नहीं है। जब भी आपको आप लगे कि आप फ्री हैं आप कर सकते हैं। मात्र सिर्फ एक हफ्ते के अंदर आप दोस्तों हफ्ते में करीब से रोज़ करना चाहें तो रोज़ भी कर सकते हैं। अगर जो जो लोग ऑफिस जाते हैं नहीं कर पा रहे हैं तो हफ्ते में दोस्तों कम से कम तीन दिन तो ज़रूर करें। तीन दिन में जब आप कर देंगे हफ्ते के अंदर तो आपको बहुत अच्छा एहसास होगा, आपके बाल बहुत मजबूत होंगे, काले हो जाएंगे और जितने भी आपके बाल झड़ने की समस्या है वो सब दूर हो जाएगी। दोस्तों मैं आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। आपके मन में कोई सवाल हो तो कमेंट के माध्यम से हमें ज़रूर पूछें। हम जल्द मिलेंगे अपने अगले एपिसोड में। तब तक के लिए आप स्वस्थ रहें, मस्त रहें, अपना ख्याल रखें।